सभी विद्यार्थियों नमस्कार। आज हम करेंगे कथन निष्कर्ष। कथन निष्कर्ष के बारे में देखेंगे कि किस प्रकार से कथन निष्कर्ष के सवालों को आसानी से हल किया जा सकता है, उस बारे में आज देखेंगे। तो देखें कथन निष्कर्ष। कथन जैसे कि आप देख देख पा रहे होंगे, यहाँ पे सभी गायें भैंस हैं, यहाँ पे चित्र में देख पा रहे होंगे जितनी भी गायें हैं ये सारी की सारी गायें भैंस हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो आपकी गायें हैं वो गायें अंदर आएंगी और जो आपकी भैंस हैं वो भैंस बाहर आएंगी। इस बात का मतलब ये हुआ सीधा सीधा। अब देखिए कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जान लेते हैं। महत्वपूर्ण बिंदुओं में क्या है वो देख लेते हैं। महत्वपूर्ण बिंदुओं में जैसे कि हम बात करें, नंबर एक पॉइंट है हमारा कि हमेशा कथन को ही सत्य मानकर उत्तर की जांच पड़ताल करनी है। ये चार बिंदु मैंने आपको दर्शाए हैं। इन चार बिंदुओं का जो विद्यार्थी ध्यान रख लेगा, समझ लीजिए आपका सवाल गलत नहीं होगा। तो पहला पॉइंट, हमेशा कथन को ही सत्य मानकर उत्तर की जांच पड़ताल करनी होती है। किस प्रकार विद्यार्थियों, कथन में चाहे लिख रखा हो सभी आदमी कुत्ते हैं, तो कोई ऐसे अकड़ के खड़ा नहीं हो जाए कि नहीं आदमी कुत्ते कैसे हो जाएंगे। यानी कि इस टॉपिक ही ऐसा है, कथन निष्कर्ष का, Syllogism का टॉपिक ही ऐसा है, हमें कथन को ही सत्य मानना पड़ेगा। चाहे कथन में कह दे सारे आदमी बंदर हैं तो हमें बंदर मानना पड़ेगा। नंबर दो, संभावना को कभी भी सत्य नहीं माना जा सकता, ये भी ध्यान में रखना, क्योंकि कई बार एक से ज़्यादा ग्राफ बनेंगे और 50-50 जो संभावना होगी, जो 50-50 परसेंटेज में बात करें 50-50 रहेगा, उसको सही नहीं माना जा सकता, उसे गलत माना जाएगा। तीसरे पॉइंट की बात करते हैं। तीसरा जो पॉइंट है आपका, तीसरे पॉइंट में कथन ज्यों का त्यों निष्कर्ष में आ जाए तो वह असत्य माने माना जाएगा। प्रिय विद्यार्थियों, चार बातों की तरफ ध्यान दे लोगे तो भी सवाल गलत नहीं होगा, क्योंकि कई बार तो आपको कथन में जो बात दे रखी हो ज्यों की त्यों निष्कर्ष में मिलेगी, और कई बार बच्चे उसको तो बड़ी जल्दी से टिक कर देते हैं कि ये तो बिल्कुल ठीक है। जैसे कथन में दे दे कुछ गायें चूहे हैं, यहाँ पे जैसे दे रखा, और निष्कर्ष में भी सेम लिख देता कुछ गायें चूहे हैं, तो वह गलत माना जाएगा, वह सही नहीं माना जाएगा। कथन ज्यों का त्यों निष्कर्ष में आ जाए तो वह गलत माना जाएगा, असत्य माना जाएगा, उसको तो सबसे पहले आपको गलत करना है। अब कई विद्यार्थी सोचेंगे सर ऐसा क्यों, ऐसा भी मैं आपको बताता हूं। देखिए कथन का मतलब क्या होता है, कथन का मतलब होता है कोई कही गई बात। निष्कर्ष का मतलब क्या होता है, निष्कर्ष का मतलब होता है उस बात का निचोड़ क्या निकला है, उस बात के निष्कर्ष तक हम कैसे पहुंचे। जिस प्रकार एग्जाम्पल लीजिए, एग्जाम्पल के तौर पे सुभाष चंद्र बोस, तुम मुझे खून दो, ये कथन हो गया, तुम मुझे खून दो, तो इस बात का निष्कर्ष क्या निकला, क्यों खून मांगा, क्या इस बात का निष्कर्ष भी यही होगा कि तुम मुझे खून दो? नहीं होगा ना। तो इसलिए कथन जो होगा तो निष्कर्ष नहीं, कथन ये हुआ कि तुम मुझे खून दो, तो निष्कर्ष ये निकला इसलिए खून मांग रहे हैं सुभाष चंद्र बोस जी कि वो तुम्हें आज़ादी देगा, तो वो उसका निष्कर्ष हुआ कि वो तुम्हें आज़ादी देगा, इसलिए उन्होंने खून मांगा है। इसी प्रकार आप घर वालों को कहते हैं कि मैं कोचिंग सेंटर जा रहा हूं, तो इस बात का निष्कर्ष घर वाले क्या निचोड़ यही निकालेंगे उस बात का निचोड़ कि मैं कोचिंग सेंटर जा रहा हूं, नहीं ना। तो इसलिए कथन का निष्कर्ष ज्यों का त्यों नहीं निकाला जाता। कथन आपने कहा मैं कोचिंग सेंटर जा रहा हूं, तो निष्कर्ष घर वाले निकालेंगे कि पढ़ के आएगा बच्चा। आप कह रहे हो मैं बाजार जा रहा हूं, ये आपने कथन कहा, तो इस बात का निष्कर्ष ये नहीं निकलेगा कि मैं बाजार जा रहा हूँ। निष्कर्ष कभी सेम नहीं होता। निष्कर्ष ये निकलेगा कि बाजार जा रहे हैं तो आप कुछ सामान लेके आते होंगे, तो वो होता है। इसलिए आपको समझ में आ गया होगा, मैं ऐसा करता हूं। तो आज के बाद ध्यान रखें, कथन ज्यों का त्यों एग्जामिनर रिपीट करेगा, बच्चे बड़ी गलती करेंगे और उसके भाग के ठीक कर देंगे। आपको सबसे पहले उसे गलत करना है ज्यों का त्यों आ जाए तो। अगला चौथा पॉइंट, सही निष्कर्ष वही होगा जो कथन द्वारा बनने वाले एक या उससे अधिक सभी ग्राफ में सत्य होगा। कैसे प्रिय विद्यार्थियों, कई बार एक ग्राफ न बन के विद्यार्थी सोचते हैं कि ग्राफ बनता है, कई बार ऐसे सवाल आएंगे जिनके एक से अधिक ग्राफ भी बनते, दो ग्राफ भी बन जाते हैं और सत्य वही माना जाएगा जो दोनों ग्राफों में सत्य होगा, उसी को आपको सत्य टिक करना होगा। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। जिस प्रकार से हम बात करें एग्जाम्पल के अंदर, जैसे एक तो यही एग्जाम्पल हो गया सभी वाला, सभी के बाद संबंधित एग्जाम्पल क्या हो गया, जैसे सभी गायें भैंस हैं, ये आप देख पा रहे हैं सभी गायें भैंस हैं, तो सारी जितनी भी गायें हैं ये किसके अंडर आ गई, ये भैंस के अंडर आ गई। ये बात आपने देख ली, कथन था सभी गायें भैंस है, तो निष्कर्ष ये निकलेगा कि कुछ गाय कुछ भैंस हैं जो वो कुछ भैंस भी गायें हैं, ये अंदर वाली गायें थी, बाहर वाली भैंस, तो सभी जिसके साथ लगा हुआ है उसको अंदर लेना है, सभी गायें और क्या हैं भैंस, तो भैंस कहाँ आएंगी, बाहर आएंगी। चलिए दूसरा पॉइंट, पहले मैं चार मेन मेन पॉइंट बता देता हूं आपको। दूसरा पॉइंट देखिए क्या रहेगा, कुछ से संबंधित, कुछ से संबंधित आ जाए तो किस प्रकार करेंगे, उदाहरण देखिए, कुछ गायें चूहे हैं, कुछ गायें चूहे हैं, तो इस बात का देखिए ये ग्राफ बन गया, जितनी गायें थी इनमें से कुछ गायें आपकी चूहे भी हैं, कुछ गायें चूहे हैं, ये बीच वाली गायें चूहे भी हैं, तो निष्कर्ष ये भी निकल गया कि कुछ चूहे गायें भी हो गए, ये इस बात का निष्कर्ष निकल गया। इसका मतलब जब कुछ गायें चूहे थी तो ये भी पता चल गया कि कुछ चूहे भी तो क्या हैं, गायें हैं। ये कुछ से संबंधित ग्राफ बनेगा जब दोनों इस प्रकार होंगे। अगला पॉइंट देख लेते हैं, कोई नहीं से संबंधित। जब कोई नहीं से संबंधित आएगा तो दोनों ग्राफ अलग अलग, कोई शिक्षक मेज नहीं, तो शिक्षक अलग और मेज अलग, दोनों को अटैच नहीं करना है, दोनों अलग अलग हो जाएंगे। तो इस बात का निष्कर्ष ये निकला, जब कोई शिक्षक मेज नहीं तो कोई मेज भी शिक्षक नहीं है, ये इस बात का निष्कर्ष निकला। अगला पॉइंट देख लेते हैं, कुछ नहीं से संबंधित। कुछ नहीं से संबंधित है, कुछ चिड़ियां काली नहीं, इतनी चिड़ियां थी, इतनी में से ये इधर वाली चिड़ियां काली नहीं, तो बाकी बची कुछ काली हैं, तो ये कुछ चिड़ियां काली नहीं हैं, ये कुछ नहीं से संबंधित ग्राफ बना। तो इस बात का निष्कर्ष ये निकला कि कुछ काली जो हैं, कुछ चिड़ियां जो हैं वो भी क्या हैं, काली हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं, सवालों की तरफ आगे बढ़ते हैं। सवाल देख लीजिए किस प्रकार से सवालों को हमें हल करना है। पहला सवाल आप देख पा रहे होंगे, कथन दिए गए हैं आपके सामने दो। पहला कथन है सभी कुत्ते जानवर हैं। नंबर दो दिया गया है सभी जानवर जंगली हैं। अब देखिए इनके आधार पर हमें ग्राफ किस प्रकार बनाना है। सभी कुत्ते जानवर हैं तो ये लीजिए ग्राफ देख लेते हैं। जितने भी कुत्ते हैं आपके, सभी कुत्ते, देखिए इधर जितने भी कुत्ते हैं सारे के सारे कुत्ते किसके अंडर आएंगे, जानवर के अंडर आएंगे, क्योंकि सभी कुत्ते बोल दिया, सभी जिसके साथ वो अंदर, और कंसेप्ट वैसे भी समझोगे, कंसेप्ट से पता चल रहा है सभी कुत्ते, सारे के सारे कुत्ते किसके अंडर आ रहे हैं, जानवर के अंडर आ रहे हैं। अगला पॉइंट देखते हैं क्या दिया इन्होंने, नेक्स्ट पॉइंट दिया इन्होंने, अगला देख लेते हैं, सभी जानवर जंगली हैं। दूसरा पॉइंट दिया सभी जानवर जंगली हैं, तो इसका मतलब सभी जानवर जंगली हैं तो जितने भी जानवर हैं आपके सारे के सारे जंगली के अंडर आएंगे। फिर देखिए पहला बताया सभी कुत्ते, सारे के सारे कुत्ते जानवरों में आएंगे और जितने भी जानवर हैं सारे जानवर जंगली में आएंगे। तो ये वाला इसका बना है ग्राफ। अब इस ग्राफ पर आधारित हम देख लेते हैं कौन सा निष्कर्ष सत्य होगा। पहला दिया कुछ जंगली कुत्ते हैं, देख लेते हैं क्या पहले वाला सही है, बिल्कुल सही है। इतने कुत्ते थे, इतने कुत्ते में से कुछ जो कुत्ते हैं वो जंगली हैं, कुछ जंगली सॉरी कुछ जो जंगली हैं वो कुत्ते हैं। इतने जंगली थे, इतने जंगली में से कुछ जंगली तो हमारे क्या भी हैं, कुत्ते भी हैं। तो कुछ जंगली इधर भी आगे, कुछ जंगली इधर भी आगे, कुछ जंगली यहाँ बाहर इधर को बचे हुए हैं। तो पहले वाला बिल्कुल सही है, कुछ जंगली कुत्ते हैं। दूसरा देख लेते हैं, दूसरा आपका क्या दिया गया है, सभी जानवर कुत्ते हैं। दूसरा दिया गया है, एक मिनट, नंबर दो, सभी जानवर कुत्ते हैं। दूसरा दिया गया है चलिए अब दूसरा, सभी जानवर कुत्ते हैं, देख लेते हैं सही है या गलत। तो दूसरा, जितने भी हमारे पास जानवर हैं क्या सारे के सारे जानवर कुत्तों में आ जाएंगे? ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। यदि होता कुछ जानवर कुत्तों में आ जाएंगे तो कुछ जानवर तो इधर आ जाते, क्योंकि कुछ जानवर बाहर बच जाते, लेकिन सारे के सारे जानवर कुत्तों में नहीं आ सकते, इसलिए ये वाला गलत हो जाएगा। तीसरा देख लेते हैं, नंबर तीन पे बताया गया है सभी जंगली कुत्ते हैं। तीसरा बताया गया सभी जंगली कुत्ते हैं, तो देख लेते हैं जितने भी जंगली हैं क्या सारे के सारे जंगली कुत्तों के अंदर आएंगे? क्या सारे जंगली कुत्तों में आ सकते हैं? ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, क्योंकि पूरा हिसार, मान लो एग्जांपल के तौर पे ये हिसार है, ये हरियाणा है, ये भारत है, क्या पूरा भारत हिसार में आ सकता है? ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। पूरा भारत, ये बाहर वाला भारत है, पूरा भारत हिसार में नहीं आ सकता, जबकि पूरा हिसार भारत में आ सकता है। यानी पूरे कुत्ते, सारे कुत्ते जानवरों में, सारे जानवर जंगली में आ गए तो सारे कुत्ते भी जंगली में, जबकि सारे जंगली किस में नहीं आ सकते? कुत्तों में नहीं आ सकते। तो सारे जंगली कुत्तों में नहीं आ सकते, तो इसलिए आपका ये वाला ग्राफ गलत हो जाएगा। तो देखिए सभी जंगली कुत्तों में नहीं आ सकते, पॉइंट नंबर तीन गलत हो जाएगा। चौथा दिया कोई कुत्ता जंगली नहीं है, कोई कुत्ता जंगली नहीं है, ये भी देख लेते हैं। तो देखिए इतने जंगली थे आपके, इतने जंगली में से क्या कोई कुत्ता जंगली नहीं है क्या? बिल्कुल है, कुत्ते तो सारे के सारे जंगली हैं, इसलिए चौथे नंबर वाला तो क्या हो गया, वैसे ही गलत हो गया। तो इनमें कौन सत्य हुआ? पहले वाला निष्कर्ष सत्य हुआ, एक नंबर निष्कर्ष आपका सत्य हुआ है। अब देखिए प्रिय विद्यार्थियों, अलग से आपको ऑप्शन भी दे सकता है, मैंने तो यही ऑप्शन बना दिए, पांच ऑप्शन बना दिए, इनमें से पहले वाला ठीक कर देंगे। अलग से ऑप्शन कैसे सेट कर सकता है? ए में लिख देगा केवल कथन, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है या केवल निष्कर्ष एक सही है। बी में लिख देगा एक व दो दोनों सही हैं, दो या तीन सही हैं, इस प्रकार ऑप्शन दे देगा। तो आंसर केवल निष्कर्ष एक सही है, ये सवाल का आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर दो देख लेते हैं। सवाल नंबर दो में कथन दिया गया है सभी हाथी उजले हैं, सभी हाथी उजले हैं। तो देखिए ग्राफ किस प्रकार बनेगा, जितने भी आपके पास हाथी हैं, जितने भी हाथी हैं, सारे के सारे हाथी किसके अंडर में आते हैं? उजले का परिवार में आओ भाई, सभी हाथी उजले के परिवार में आ रहे हैं, तो हाथी अंदर और उजले बाहर, हाथी अंदर उजले बाहर। अगला पॉइंट देख लेते हैं, कोई भी उजला चौपाया नहीं। दूसरा पॉइंट दिया कोई भी उजला चौपाया नहीं, तो इसका भी देख लेते हैं, कोई भी उजला, इतने उजले थे।
इतने उजले में से कोई भी उजला क्या नहीं है, चौपाया नहीं है। तो कोई भी उजला चौपाया नहीं है, तो ये देख लिए इसने बता रखा है कोई भी उजला चौपाया नहीं, तो उजले अलग और चौपाए अलग, उजले का परिवार अलग हो गया, चौपाई का परिवार अलग हो गया। उजले बोले हमारी तरफ देख लिया तो सीधी गोली मार देंगे भाई, तो उजले अलग और चौपायों का परिवार बिल्कुल अलग है। अब इन्हीं के आधार पर निष्कर्ष पे पहुंचेंगे। पहला है कोई चौपाया हाथी नहीं। देख लेते हैं ग्राफ में क्या ये बात सत्य है, तो बिल्कुल सत्य है। कोई भी हाथी क्या नहीं, चौपाया नहीं, हाथी अंदर और चौपाए बाहर है। अब कई विद्यार्थी सोचेंगे जी ये पता कैसे चलेगा, तो फिफ्टी फिफ्टी। मेरे भाई फिफ्टी फिफ्टी नहीं है, क्योंकि यदि आपके पिता की लड़ाई किसी पड़ोसी के साथ होगी तो ये आप खुद, ये आपका पिता और ये पड़ोसी, और आपके पिता की ही लड़ाई पड़ोसी के साथ, आपके पिता ही पड़ोसी के साथ नहीं बोलते तो आप भी पड़ोसी के साथ अनबन रखेंगे, आप तो आपके पिता के ही परिवार में आते हैं। ठीक वैसे हाथी तो उजलों के परिवार में आते हैं। तो इसने कहा कोई हाथी चौपाया नहीं, तो बात सही है, जब उजले ही चौपाए नहीं तो उजलों के अंडर ही हाथी आते हैं, तो इसलिए ये क्या हो जाएंगे, अटैच नहीं होंगे। तो इसलिए जैसे एग्जाम्पल मैं दूसरा भी दे देता हूं, भारत इतना भारत है, पूरा का पूरा भारत पाकिस्तान नहीं है, तो इसका मतलब हरियाणा तो इसके अंदर आ गया, तो हरियाणा भी पाकिस्तान के अटैच नहीं होगा, क्योंकि हरियाणा तो उसी के अंदर आ गया। ठीक वैसे ही उजले बाहर हाथी अंदर, चौपाई उससे भी अलग दूसरा देश हो गया। तो इसलिए जब उजले ही यानी भारत ही पाकिस्तान के अटैच नहीं तो हरियाणा कहाँ से अटैच हो सकता है। तो उसी प्रकार हाथी क्या है, इसकी जमीन इसके पास नहीं, इसकी जमीन इसके पास नहीं, तो ये आपस में नहीं होगा संबंध, इसलिए ये क्या है, गलत है। तो ये कोई चौपाया हाथी नहीं, ये बात बिल्कुल सही है, हाथी अलग थे चौपाया अलग, तो पहला बिल्कुल निष्कर्ष सत्य है। दूसरा देख लेते हैं, कुछ चौपाया हाथी हैं। चलिए चेक करते हैं क्या कुछ चौपाया हाथी हैं, बिल्कुल भी नहीं है। अभी तो हम बता के हटे थे कि कोई भी चौपाया हाथी नहीं है, तो ये बात तो बिल्कुल गलत है, चौपाए अलग और हाथी अलग, तो दो नंबर पॉइंट आपका रॉन्ग हो जाएगा, तो दूसरा बिल्कुल गलत है। तीसरा देख लेते हैं, पहला बिल्कुल सही था, तीसरा कुछ हाथी चौपाया हैं, तो चलिए देख लेते हैं क्या कुछ हाथी चौपाए हैं, बिल्कुल भी नहीं, कोई भी हाथी चौपाया को अटैच नहीं होगा, चौपाए अलग और हाथी अलग, तो तीन नंबर वाली बात भी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। पहली सही, दूसरी गलत, तीसरी गलत। चौथी, सभी हाथी चौपाया, सभी चौपाया उजले हैं, चेक करें क्या सभी चौपाया उजले होंगे या नहीं। सभी चौपाया, इतने चौपाया हैं क्या, सभी चौपाया उजले हैं क्या? मेरे भाई एक भी चौपाया उजले नहीं, उजलों ने तो पहले ही कह रखा हमारी तरफ देखा तो सीधी गोली चला देंगे भाई, तो कोई भी चौपाया उजले नहीं, चौपाया का अलग परिवार, उजलों का अलग परिवार, दोनों में अनबन है, दोनों की बनती नहीं, क्योंकि पहले ही दोनों अलग हैं। तो इसलिए चौथा पॉइंट तो बिल्कुल गलत है। तो सत्य कौन हुआ? निष्कर्ष एक सत्य हुआ। ऑप्शन अलग से ऐसे भी मिल सकते हैं, केवल अनुसरण एक करता है, केवल अनुसरण दो करता है, दो व तीन दोनों अनुसरण करते हैं, तीन व चार करते हैं, इस प्रकार से ऑप्शन मिल सकते हैं। तो आंसर आएगा निष्कर्ष एक बिल्कुल सही है या अनुसरण करता है या सत्य है, तो इसका आंसर एक निष्कर्ष आ गया। अगला देख लेते हैं, नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। चलिए अगला सवाल है आपके सामने। अब ये सवाल थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बड़े ध्यान से समझना। कथन दिया पहला, सभी टोपियां कोट हैं। दूसरा दिया कुछ कोट लाल हैं। तो देखिए ग्राफ किस प्रकार बनेगा। जितनी भी टोपी है मेरे भाई, ये अंदर वाली टोपी, सारी की सारी टोपियां किसके अंडर आती हैं? कोट के अंदर आती हैं। तो बाहर वाले कोट हो जाएंगे। कुछ कोट लाल हैं, कुछ कोट लाल, तो ये लो मेरे भाई, ये कोट लाल, ये इतने, ये वाले कोट क्या हो चुके हैं? लाल हो चुके हैं। लेकिन अब की बार एक ग्राफ नहीं बनेगा क्योंकि कुछ कोट लाल बताए हैं। कोट तो यहां से भी लाल हो सकते हैं और कोट तो इतने थे, तो क्या कोट ऐसे लाल नहीं हो सकते क्या? तो इतने भी तो कोट लाल हो सकते हैं क्योंकि सारी की सारी जो टोपी हैं वो खुद कोट का भाग हैं, तो कोट तो कहीं से भी लाल हो सकते थे, जरूरी नहीं कि ये यहीं से लाल हों। इस प्रकार से ये यहीं से लाल होने ऐसे थे टो, टोपियां अंदर कोट बाहर, क्योंकि सभी टोपियां बोल रखी टोपी अंदर कोट बाहर, और कुछ कोट लाल हैं तो कुछ कोट तो यहाँ से भी तो लाल हो सकते हैं क्योंकि कोट तो इतने भी तो कोट हैं। सारे के सारे जो इस दायरे में आते हैं वो सारे के सारे क्या हैं? सारे के सारे कोट हैं। तो इसलिए इसके दो ग्राफ बनेंगे और सत्य वही माना जाएगा जो दोनों में सत्य। चलिए देख लेते हैं किस प्रकार से। ये देखिए सारी टोपी कोट हैं, यहाँ पे बोल रखा था कथन सभी टोपियां कोट हैं, तो सारी की सारी टोपी कोट के अंडर आ गई। कुछ कोट लाल हैं, दूसरा बोला था कथन, तो ये देखिए कुछ कोट यहाँ से लाल हो गए, लेकिन जरूरी तो नहीं मेरे भाई यहीं से कोट लाल होने, उसने ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल रखा कि कोट यहीं से लाल होने चाहिए, कोट तो कहीं से भी लाल हो सकते हैं, कोट तो यहाँ से भी लाल हो सकते थे, यहाँ से भी, इसलिए ग्राफ दूसरा भी बनेगा। या देखो फिर सारी की सारी टोपी किसके अंडर थी? कोट के अंडर, लेकिन कुछ कोट लाल हैं तो यहाँ से भी लाल हो सकते हैं, इसका मतलब टोपी भी लाल हो सकती है क्योंकि खुद टोपी सारी की सारी कोट थी। सभी टोपी अंदर, टोपी अंदर बोलेंगे इसलिए क्योंकि सारी टोपी कोट और कुछ कोट लाल, कुछ के लिए ये वाला ग्राफ बनेगा तो कुछ कोट लाल हैं। अब देख लेते हैं सत्य निष्कर्ष वही होगा, मैंने बताया था जो दिए हुए एक या उससे अधिक बनने वाले ग्राफ दोनों ग्राफों में सत्य होगा वही सत्य माना जाएगा। तो चलिए चेक करते हैं अब निष्कर्ष क्या दिया। पहला दिया कुछ लाल टोपियां हैं। अब कुछ लाल टोपियां हैं, इस बात को चेक कर लेते हैं। कुछ लाल टोपियां, तो इधर देखोगे आप एक मिनट, कुछ लाल टोपियां, क्या यहाँ पे इतने लाल थे, क्या कुछ लाल टोपी है? बिल्कुल भी नहीं। जिसने ये ग्राफ बनाया होगा वो तो कहेगा सर बिल्कुल गलत है पहला। चलिए दूसरा, जिसने ये वाला सिर्फ ये वाला ग्राफ बनाया होगा उसके अनुसार तो कुछ लाल क्या हो गई टोपी, तो इसलिए दोनों ग्राफ बनाने जरूरी हैं। जिसने ये ये वाला ग्राफ बनाया होगा उसने तो सही बोल दिया और वो तो ए पे टिक कराएगा और एग्जामिनर गलत कर देगा, क्योंकि मैंने बताया था दोनों में जो सत्य होगा वही सत्य माना जाएगा। एक ग्राफ गलत निकाल रहा है, दूसरा ग्राफ सत्य है, तो पूर्णतः यह असत्य माना जाएगा, क्योंकि ये तो 50-50 संभावना हो गई। और आपको बताया था 50 तो यस हो रहा है, 50 नो, और 50-50 परसेंटेज में जब आ जाएगा तो उसे सत्य नहीं असत्य माना जाएगा। तो चलिए पहला हो गया है आपका असत्य। देखिए पहला असत्य हो चुका है। दूसरा, कोई टोपी लाल नहीं, कोई टोपी लाल नहीं, चेक कर लेते हैं क्या कोई टोपी लाल नहीं। अब देखिए जो इस जिसने ये ग्राफ बनाया है वो इसको सत्य कर देगा, कोई भी टोपी क्या नहीं है, लाल नहीं है, वो तो इसको सत्य कर देगा, उसके वो तो दो पे टिक कर देगा। लेकिन जिसने ये बनाया होगा कोई टोपी क्या है, कोई टोपी क्या बोल रखा था, एक मिनट में दोबारा देख लेता हूँ। को दूसरा, कोई टोपी लाल नहीं, हाँ कोई टोपी लाल नहीं, तो जिसने ये वाला बनाया वो तो सत्य कर देगा, कोई भी टोपी क्या नहीं है उसके अनुसार तो लाल नहीं है, उसके लिए तो सत्य। लेकिन जो ये कह रहा है यहाँ तो कुछ टोपी क्या है लाल है, वो कहेगा जी गलत है। एक यस कह रहा है, दूसरा ग्राफ गलत, इसका मतलब फिफ्टी फिफ्टी पॉसिबिलिटी है, पचास पचास परसेंट संभावना है, और संभावना को हमेशा गलत सही निष्कर्ष वही माना जाएगा जब वो कथन द्वारा शत प्रतिशत सत्य हो जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं। जैसे कि एक चोर ने चोरी कर ली, एक चोर ने चोरी कर ली और एक वो चोर और वो मालिक सरपंच जी के पास पहुंच जाते हैं किसी गांव में। मालिक कहता है जी इसने चोरी की है, वहां पंचायत बैठी है, मालिक कहता है जी चोरी की है, और वो कहता है चोर जी मैंने तो चोरी नहीं की है। मालिक कहता है जिसने मेरे गहने पचास हजार रुपये इतने रुपए निकाल लिए हैं, और चोर कहता है जी मैंने तो चुराया नहीं, तो क्या उसे चोर साबित कर दिया जाएगा? नहीं किया जाएगा ना, क्योंकि एक तो कह रहा है चोरी की है यस, दूसरा कह रहा है नहीं की नो, तो फिफ्टी फिफ्टी हो गया, फिफ्टी यस फिफ्टी नो। पंचायत जब तक पूर्णतः सभी मेंबर पंच परमेश्वर होता है, सभी मेंबर फैसला नहीं लेंगे, सारे सहमत एक बात पर नहीं होंगे, तब तक फैसला सत्य नहीं माना जाएगा। फिर अंत में कहेगा जी मैंने चोरी नहीं की, एक कह रहा चोरी की, अंत में पचास हजार से वो बीस हजार पे मालिक बीस हजार से अंत में पाँच हजार पे आ जाता है। फिर चोर भी सहमत हो जाता है जी मैंने पचास हजार तो नहीं पाँच हजार चुराए थे। अंत में दोनों सहमत हो जाते हैं तो उस पे फैसला यस होता है कि हाँ चोरी पचास की नहीं पाँच की की थी। ठीक उसी प्रकार जो दोनों ग्राफों में सत्य होगा सत्य वही माना जाएगा, न कि किसी एक ग्राफ में। तो चलिए अगला देख लेते हैं इसी में पॉइंट। तो पहला गलत हो चुका है, दूसरा गलत हो चुका है, एक मिनट, पहला, हाँ पहला आपका गलत हो चुका है निष्कर्ष, दूसरा गलत, तीसरा देख लेते हैं। कुछ कोट टोपियां हैं, चेक करते हैं क्या कुछ कोट टोपियां हैं। देखिए इतने कोट थे हमारे पास, इतने कोट में से क्या कुछ कोट टोपी हैं? बिल्कुल हैं। कुछ कोट तो यहाँ पड़े हैं, कुछ कोट यहाँ को पड़े हुए हैं, क्योंकि कोट का दायरा तो बहुत बड़ा है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, इसको मान लो हिसार, इसको मान लो हरियाणा, तो क्या बताइए कुछ हिसार कुछ हरियाणा हिसार में नहीं आता क्या? बिल्कुल आता है। कुछ हरियाणा हिसार में भी निवास करता है, लेकिन पूरा का पूरा हरियाणा हिसार में निवास नहीं करता। ठीक वही प्रकार हो गया, सारे कोट टोपियों में नहीं आते, लेकिन कुछ कोट तो टोपियों में आते हैं। तो यहाँ तो ये बात होगी सत्य। यहाँ और चेक करते हैं, कुछ कोट टोपियां हैं क्या? इतने कोट थे और इतने कोट में से कुछ कोट टोपियों में आते हैं क्या? बिल्कुल आते हैं। कुछ कोट बाहर रह गए इधर को और कुछ कोट यहाँ गए, यहाँ भी सत्य है, यहाँ भी सत्य है। तो देख लेते हैं ये वाला निष्कर्ष क्या हो गया, बिल्कुल सत्य है, क्योंकि दोनों व्यक्तियों ने यस कर दी, चोर ने भी मालिक ने भी, यानी दोनों ग्राफों ने यस कर दी। तो पॉइंट नंबर तीन कुछ कोट टोपियां सत्य हो जाएगा। चौथा पॉइंट देख लेते हैं। चौथे पॉइंट में क्या कहा, चौथे पॉइंट में कहा सभी कोट टोपियां हैं। सभी कोट टोपियां हैं क्या? चेक कर लेते हैं इस बात को। पहले वाले ग्राफ में इतने कोट थे, क्या सारे के सारे कोट टोपियों में आएंगे क्या? बिल्कुल नहीं आएंगे। सारे के सारे कोट टोपियों में तो नहीं आ सकते, यहीं गलत हो लिया तो अगले में चाहे ठीक हो जाए, क्योंकि दोनों में सत्य होना जरूरी था। तो ये वाली बात चौथी क्या हो गई, गलत हो गई। अब देखिए निष्कर्ष क्या निकला, उत्तर आ गया केवल निष्कर्ष तीन अनुसरण करता है। अब जिन विद्यार्थियों को दोनों ग्राफ नहीं बनाने आते थे वो आंसर निकाल देंगे, ऑप्शन मिलेंगे केवल अनुसरण एक करता है, केवल एक और तीन दोनों अनुसरण करते हैं, तो कई विद्यार्थी इसका एक और तीन निकाल देंगे। कईयों ने दो और तीन निकाला होगा, जो एक ग्राफ बनाया है देखा होगा तो वो निकाल देंगे दो और तीन अनुसरण करता है, जबकि दोनों ग्राफों में सत्य है तो केवल तीन हुआ है, तो उत्तर आएगा केवल तीन अनुसरण करता है। तो इस प्रकार से सवालों को हमें हल करना है। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। नेक्स्ट सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, ये रहा चौथा कथन। देखें सबसे पहले सेम वैसा ही बनेगा ग्राफ। कथन है सभी घड़ी रेडियो हैं, कुछ रेडियो टीवी हैं। सभी घड़ी रेडियो हैं, कुछ रेडियो टीवी। चलिए कथन के आधार पर ग्राफ बनाते हैं। सभी घड़ी रेडियो, तो देख लीजिए जितनी भी आपकी घड़ी हैं सारी की सारी घड़ी, एक मिनट, जितनी भी आपकी घड़ी हैं सारी की सारी घड़ी रेडियो के अंदर आती हैं। सभी जिसके साथ लग जाए उसको अंदर, बचे हुए को बाहर। सभी की सभी घड़ी रेडियो में आती हैं। और कुछ रेडियो टीवी हैं, तो कुछ रेडियो टीवी बता दिए तो ये लो टीवी हो गए। यहाँ से टीवी जरूरी तो नहीं यहाँ से रेडियो टीवी होना, क्योंकि रेडियो का दायरा तो बहुत बड़ा था, इसलिए ग्राफ एक और बनेगा। ये देखिए जितनी भी सारी की सारी घड़ी किसके अंदर, रेडियो के अंदर, तो रेडियो का दायरा तो इतना बड़ा है और कुछ रेडियो टीवी है, तो यहाँ से भी तो टीवी हो सकते हैं, क्योंकि सारी की सारी खुद घड़ी रेडियो का पार्ट है। तो कुछ रेडियो टीवी हैं, तो इतने भी टीवी हो सकते हैं। घड़ी अटैच भी एक ग्राफ में तो घड़ी अटैच नहीं थी, दूसरे में अटैच है, क्योंकि इन कथनों के आधार पर ग्राफ एक न बनके दो ग्राफ बन रहे हैं और सत्य वही माना जाएगा जो दोनों ग्राफों में सत्य होगा। चलिए एक एक करके अब इसके निष्कर्ष देख लेते हैं। कुछ घड़ी टीवी है, पहला निष्कर्ष है कुछ घड़ी टीवी है। चेक कर लेते हैं क्या है क्या। ये देखिए पहले वाले में तो इतनी आपकी घड़ी थी और कुछ घड़ी टीवी है क्या, बिल्कुल भी एक भी घड़ी टीवी के साथ अटैच नहीं, आप देख पा रहे होंगे दोनों अलग अलग हैं। तो पहले वाले ने तो गलत कहा, दूसरे ग्राफ वाले ने सत्य कह दिया क्योंकि कुछ घड़ी तो टीवी के साथ अटैच हैं, दूसरे ने सत्य। अब जिसने केवल पहला ग्राफ बनाया होगा वो तो गलत कर देगा, जिसने दूसरे वाला केवल ग्राफ बनाया उसके लिए सत्य हो गया, लेकिन दोनों ग्राफ जिसने बनाए होंगे एक में सत्य एक में असत्य, तो वह बात पूर्णतः असत्य मानी जाएगी। तो चलिए अब देख लेते हैं, पहले वाला माना जाएगा असत्य, पहले वाला गलत माना जाएगा। दूसरा, कुछ टीवी घड़ी हैं, चलिए देख लेते हैं। तो पहले वाले में कुछ टीवी घड़ी हैं क्या, बिल्कुल नहीं, पहले वाले में गलत और दूसरे वाले में ये बात है सत्य, तो ये बात क्या मानी जाएगी, असत्य। जिसने केवल पहला ग्राफ बनाया उसने दोनों गलत, जिसने केवल दूसरा ग्राफ बनाया उसने दोनों सत्य कर दी और पूर्णतः बात क्या हो गई, असत्य, क्योंकि एक में सही एक में गलत, तो ये बात क्या हो गई, असत्य। तो पॉइंट नंबर दो भी गलत, पॉइंट नंबर एक भी गलत। तीसरा, कुछ रेडियो घड़ी हैं, चेक कर लेते हैं कुछ रेडियो घड़ी हैं क्या। इतनी हमारे पास घड़ी थी, इतनी में से बाहर ये रेडियो है, कुछ रेडियो यहाँ है क्या, बिल्कुल है, सारे रेडियो तो अंदर आ नहीं सकते क्योंकि फिर एग्जांपल वही है, हरियाणा मान लो, ये बाहर वाला इंडिया, सारा इंडिया तो हरियाणा में आ नहीं सकता, लेकिन कुछ इंडिया तो हरियाणा में भी निवास करता है, हम भी तो इंडियन हैं, तो कुछ इंडियन हरियाणा में हैं, सारे इंडियन हरियाणा के अंदर नहीं है, कुछ हरियाणा से बाहर, तो कुछ रेडियो तो घड़ी के अंदर आ गए, सारे के सारे रेडियो नहीं आए, यहाँ तो सत्य है। और कुछ रेडियो यहाँ आ रहे हैं क्या, बिल्कुल यहाँ भी कुछ रेडियो घड़ी के अंदर आ रहे हैं, कुछ बच गए इधर बाहर को, यहाँ पे जो ये जगह बची हुई, कुछ यहाँ रेडियो बच चुके हैं, इसमें भी यहाँ जो जगह बची यहाँ बच चुके, तो यहाँ भी सत्य है। तो देख लेते हैं ये वाला पॉइंट बिल्कुल सत्य हो चुका है, तो हमारा तीसरा पॉइंट बिल्कुल सत्य, कुछ रेडियो घड़ी है, पहला गलत, दूसरा गलत, तीसरा सत्य है। चौथा, कोई रेडियो घड़ी नहीं है, तो ये तो अपने आप गलत हो गया क्योंकि अभी तो ठीक किया कुछ रेडियो घड़ी है, और चौथे में कह रहा है वो कोई रेडियो घड़ी नहीं, यदि ये सही हो गया तो चौथा तो अपने आप गलत है। तो आंसर केवल तीन अनुसरण करता है। अब जिसने एक ग्राफ बनाया होगा वो कहेगा एक और तीन अनुसरण या दो और तीन अनुसरण करता है, और ऑप्शन मिलेंगे केवल एक अनुसरण करता है, केवल दो अनुसरण करता है, दो और तीन अनुसरण करता है, केवल तीन अनुसरण, तो उत्तर केवल तीन अनुसरण करता है, क्योंकि जो दोनों ग्राफों में सत्य है वही सत्य है। और एक बात और बता दूं, यहाँ पे जैसे मैंने कहा था, अब मैं यहाँ एक और निष्कर्ष लिख दूं, जैसे एग्जांपल के तौर पे पांचवा निष्कर्ष सभी घड़ी रेडियो है, पांचवा निष्कर्ष और लिख दूं, ये लो अभी तो निष्कर्ष तीन ठीक हुआ, मैं पांचवा लिख दूं सभी घड़ी रेडियो, चेक करते हैं ठीक है क्या, सभी घड़ी देख लेते हैं, जितनी भी घड़ी हैं सारी की सारी घड़ी रेडियो के अंदर आती हैं, बिल्कुल ठीक है, इसमें तो ठीक है। अब इसमें सारी की सारी घड़ी रेडियो में आती हैं क्या, ये भी ठीक है। तो अब की बार कितने ठीक हो गए, अब की बार दो ठीक हो गए, तीन नंबर और पाँच नंबर। तो ऑप्शन में लिख के दे देगा तीन नंबर और पाँच, तीन और पाँच दोनों अनुसरण करता है, तो हम कहेंगे जी तीन और पाँच दोनों अनुसरण करता है, क्योंकि तीन तो ठीक था ही, कुछ रेडियो घड़ी और पाँच भी क्या ठीक हो गया, सभी घड़ी रेडियो और दोनों में ठीक पाई। लेकिन मेरे भाई नहीं, ऐसी गलती से बचना है, एग्जामिनर आपकी ऐसी गलती करवाएगा फिर भी पांच गलत होगा यदि ऑप्शन में लिख देगा सभी घड़ी रेडियो। ऐसा क्यों, ऊपर चेक करें कथन में ज्यों का त्यों, यही तो था कि सभी घड़ी रेडियो, तो कथन ज्यों का त्यों निष्कर्ष में आएगा तो वह असत्य माना जाएगा, तो ये बात गलत हो जाएगी। चलिए पांचवा सवाल देख लेते हैं। तो ध्यान रखना है, ऐसा दे दे ज्यों का त्यों तो गलत माना जाएगा, कहीं लिख दो तीन व पांच सत्य है, सत्य नहीं, केवल तीन ही सत्य रहेगा ऐसी सिचुएशन में। अगला है आपका पांचवा, सभी छात्र बुद्धिमान हैं और सभी व्यक्ति छात्र हैं। चलिए देख लेते हैं, सभी छात्र बुद्धिमान आपका पांचवा है। चलिए जितने भी आपके ये देखिए छात्र हैं, सारे के सारे छात्र किसके अंडर आ गए, बुद्धिमान के अंडर। छात्र अंदर बुद्धिमान बाहर, क्योंकि सभी शब्द जिसके साथ वो अंदर, सभी छात्र बुद्धिमान हैं। फिर दूसरा कथन था सभी व्यक्ति छात्र, अब की बार व्यक्ति के साथ सभी है तो व्यक्ति अंदर और छात्र कहाँ जाएगा, बाहर। तो ये वाला ग्राफ बन गया, सबसे अंदर व्यक्ति, क्योंकि सभी व्यक्ति छात्र बता रखे हैं और सभी छात्र क्या बता दिए, बुद्धिमान बता दिए। तो चलिए अब देख लेते हैं इसके बारे में क्या रहेगा। देखिए मैं यहाँ भी आपको ऊपरी ग्राफ बना देता हूँ, अलग से देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सभी जितने भी आपके ये लीजिए सारे के सारे व्यक्ति जो हैं वो छात्र हैं और सारे के सारे छात्र क्या हैं, बुद्धिमान। तो सबसे अंदर व्यक्ति है, सबसे अंदर व्यक्ति है, फिर यहाँ पे छात्र है और फिर बाहर कौन है, बाहर आपका बुद्धिमान है। तो चलिए छा-, व्यक्ति छात्र बुद्धिमान, पहला दिया निष्कर्ष यहाँ पे देख लेते हैं। पहला निष्कर्ष सभी बुद्धिमान व्यक्ति हैं। चेक करें, बुद्धिमान तो बाहर वाले थे, क्या सारे बाहर वाले किस में, व्यक्तियों में आ जाएंगे? क्या सारे के सारे बुद्धिमान व्यक्तियों में नहीं आ सकते, क्योंकि सोच के चलो अंदर वाला आप हिसार मान लो, उससे बाहर हरियाणा, उससे बाहर इंडिया, क्या सारा इंडिया हिसार में आ जाएगा? नहीं आ सकता। यदि उल्टा होता सारा हिसार इंडिया के अंदर आता है तो सही होता, तो पहले वाला गलत। दूसरा, सभी व्यक्ति बुद्धिमान हैं, जितने व्यक्ति अंदर वाले व्यक्ति हैं और सा-, बाहर वाले बुद्धिमान, ये बात सही हो गई। सारे के सारे व्यक्ति बुद्धिमान में आते हैं, क्योंकि अंदर वाला हिसार, उससे बाहर हरियाणा, उससे बाहर इंडिया, सारा हिसार तो इंडिया में आता है, ये बात तो सत्य है। तो सभी व्यक्ति तो बुद्धिमान में आते हैं, ये बात बिल्कुल सत्य है। तीसरा, सभी छात्र व्यक्ति हैं, क्या सारे के सारे छात्र देखेंगे व्यक्तियों में आते हैं क्या? नहीं आते सारे छात्र, छात्र तो बाहर हैं, व्यक्ति हिसार, छात्र हरियाणा, क्या सारा हरियाणा हिसार में आ जाएगा? नहीं आ पाएगा, तो इसलिए तीन नंबर गलत, क्योंकि व्यक्ति तो अंदर थे, छात्र बाहर थे, सारे बाहर वाले अंदर वाले ग्राफ में, छोटे ग्राफ में, बड़े वाले नहीं आ सकते। बड़े वाला गिलास छोटे गिलास में डालने की कोशिश करें नहीं डलेगा, जबकि बड़े वाले गिलास में छोटे वाला गिलास डालेंगे तो डल जाएगा, तो तीन नंबर गलत। चौथा, कोई छात्र व्यक्ति नहीं, तो ये बात तो अपने आप गलत है, क्योंकि सारे के सारे कोई छात्र व्यक्ति नहीं, इतने छात्र थे, ये छात्र थे और इनके अंदर व्यक्ति थे, तो छात्र तो कुछ छात्र तो यहाँ भी हैं, वो कह रहे हैं कोई छात्र व्यक्ति नहीं, तो चौथी बात तो अपने आप गलत होगी, क्योंकि जब होता कोई छात्र व्यक्ति नहीं, छात्र अलग होते और व्यक्ति का ग्राफ उससे बाहर होता उसके दायरे से, तो आंसर गलत, ये वाला फिर सही होता। अब ये तो अंदर ही है दोनों ग्राफ, तो कुछ छात्र तो व्यक्ति हैं और कुछ व्यक्ति छात्र, तो ये बात तो सत्य है। यहाँ पे क्या आएगा, केवल दो नंबर निष्कर्ष अनुसरण करता है, तो पांचवें का ये दो आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपके स्क्रीन के ऊपर, ये रहा। नेक्स्ट देख लेते हैं, कथन नंबर एक, सभी पुस्तक कलम हैं और कुछ पुस्तक रंगीन नहीं। चलिए ग्राफ बना लेते हैं, सभी पुस्तक कलम, कुछ पुस्तक रंगीन नहीं। तो ये देखिए जितनी भी पुस्तक हैं सारी की सारी पुस्तक कलम हैं, जितनी भी पुस्तक सारी पुस्तक कलम के अंडर आती हैं, तो पुस्तक अंदर कलम बाहर। और कह रहे हैं कुछ पुस्तक रंगीन नहीं, तो मैंने ये डॉट लगा दी, इतनी पुस्तक रंगीन नहीं है, यहाँ कट का निशान की रंगीन नहीं है, ये ध्यान रहे। सारी की सारी पुस्तक तो कलमों में आ गई, लेकिन इतनी थोड़ा सा दायरा ये पुस्तकों का क्या नहीं, ये इतना दायरा रंगीन नहीं हुआ। ध्यान से समझिएगा इस सवाल को, थोड़ा सा अच्छा सवाल है। चलिए अब देख लेते हैं पहला निष्कर्ष। पहला दिया सभी रंगीन कलम है, चेक करें क्या क्या सभी रंगीन कलम होंगी, देख लेते हैं। रंगीन इतनी थी और रंगीन क्या सारी रंगीन कलम है? बिल्कुल नहीं, ये बात तो गलत हो गई। रंगीन यहाँ पे इतना बताया गया है कि इतनी वाली जो ये डॉट लगी हुई है यही बस पुस्तक क्या नहीं, रंगीन नहीं, तो पहले वाला तो गलत हो गया हमारा। चलिए आगे देख लेते हैं, पहले वाला गलत है, एक मिनट, पहले वाला गलत। दूसरा कोई कलम रंगीन नहीं, इस बारे में देख लेते हैं, कोई कलम रंगीन नहीं। चलिए तो कोई कलम रंगीन नहीं कहा, हमें क्या पता कि कोई कलम रंगीन नहीं, ये हो भी सकता है कोई कलम रंगीन नहीं और ना भी हो सकता, फिफ्टी फिफ्टी पॉसिबिलिटी इस ग्राफ को देख के हो भी सकता है और नहीं भी, पूर्णतः सत्य नहीं है कि कोई कलम रंगीन नहीं, क्योंकि कुछ पुस्तक रंगीन नहीं थी, तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं फिफ्टी फिफ्टी पॉसिबिलिटी है। तो ये वाला क्या होगा, फिफ्टी फिफ्टी हमेशा मैंने बताया था गलत माना जाएगा, तो दो नंबर क्या हो गया यहाँ पे गलत। तीसरा पॉइंट देख लेते हैं, कुछ कलम रंगीन नहीं, क्या ये बात सत्य है? चेक कर लेते हैं, कुछ कलम रंगीन नहीं, तो ध्यान से देखिए, ये बात, एक मिनट, कुछ कलम रंगीन नहीं, ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि कुछ इतनी जो ये डॉट लगा रखी है, देखिए ध्यान से, ये डॉट लगा रखी है, इतनी पुस्तक क्या नहीं थी, रंगीन नहीं थी। तो यदि इतनी पुस्तक रंगीन नहीं, कलम का दायरा तो इतना बड़ा था, इसका मतलब ये सारी की सारी खुद पुस्तक क्या थी, कलम, इसका मतलब इतनी कलम भी रंगीन हुए बिना रह चुकी हैं। तो ये बात बिल्कुल सत्य है, कुछ कलम क्या नहीं हुई रंगीन, क्योंकि कलम का दायरा इतना था, बाकी कलम चाहे भले ही रंगीन हुई, लेकिन इतनी कलम तो कन्फर्म है रंगीन हो नहीं पाई, क्योंकि खुद कह रखा उसने कथन में कि इतनी पुस्तक क्या नहीं, रंगीन नहीं, ये थोड़ी सी पुस्तक रंगीन नहीं। तो हम ये भी कह सकते हैं कि इतनी थोड़ी सी कलम भी रंगीन नहीं हो पाई, क्योंकि कलम तो बाहर को थी और सारी रंगीन जब हो पाती ये वाली भी रंगीन हो पाती। तो इतनी से तो मना कर रखा, इतनी पुस्तक रंगीन नहीं तो इतनी कलम भी हमारी रंगीन नहीं हो पाई। तो ये वाली बात सौ की सौ हमारी क्या है, तीन नंबर बात सत्य है। चौथी कह रहा है सभी रंगीन पुस्तक हैं, ये तो अपने आप में गलत है। सभी रंगीन पुस्तक क्यों गलत है, क्योंकि उसने कह रखा है इतनी रंगीन तो पुस्तक है ही नहीं। उसने कह रखा है देखिए इतनी वाली तो पुस्तक रंगीन हुई नहीं, और वो कह रहा है सारी पुस्तक रंगीन हो चुकी हैं। तो चौथी बात तो अपने आप गलत है। तो कौन सा सही हुआ, केवल तीन नंबर सत्य है, केवल तीसरा कथन, तीसरा निष्कर्ष सत्य है। चलिए नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। कथन दिया गया है नंबर एक, कुछ फल पेड़ हैं सभी पेड़ हरे हैं। तो चलिए देख लेते हैं, कुछ फल पेड़ हैं आपका नेक्स्ट है कुछ फल, इतने हमारे पास फल थे, देखिए ये फल हैं और इतने फल में से कुछ फल क्या बता दिए, पेड़ बता दिए। इसका मतलब जो ये अंदर आगे ये कुछ फल पेड़ हैं। आगे कहा उसने सारे के सारे पेड़ हरे हैं, जितने भी आपके पेड़ हैं ये सारे के सारे हरे के अंडर में आएंगे। जहां तक पेड़ फैले हुए हैं, पेड़ तो यहाँ भी फैले हुए थे, तो सारे पेड़ हरे के अंडर में आएंगे। इसका मतलब आप समझ गए होंगे ये वाले तो फल हैं, ये वाले पेड़, और पेड़ जितने भी सारे हरे के अंडर आएंगे। तो इसका मतलब कुछ हरे यहाँ भी आ चुके हैं, कुछ यहाँ पेड़ भी आ चुके हैं और कुछ यहाँ फल भी आ चुके हैं, क्योंकि सारे पेड़ हरों के अंडर में आते थे, सभी पेड़ हरे के अंदर आएंगे। तो इसका मतलब यहाँ फल, पेड़ और हरे तीनों चीज यहाँ कॉमन आ चुकी हैं। चलिए अब समझ लेते हैं इसके एक एक निष्कर्ष। पहला, कुछ हरे फल हैं, चेक कर लेते हैं कुछ हरे फल हैं क्या। तो देखिए यहाँ फल भी थे और यहाँ हरे भी, इसका मतलब कुछ फल तो हरे हो चुके हैं। ये वाले जो फल पड़े कुछ, ये वाले हरे हो चुके हैं। तो ये बात पहला निष्कर्ष बिल्कुल सत्य है, पहला निष्कर्ष सत्य है। दूसरा, कोई फल हरा नहीं, चेक करेंगे कोई फल हरा नहीं क्या, इतने हरे थे, इतने हरे में से देखिए जब इतने हरे बता दिए, इतने हरे में से कुछ हरे तो यहाँ भी थे, तो फल भी थे, तो यहाँ अभी तो हमने सीखा कुछ हरे तो फल हैं, और वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है कोई फल हरा नहीं। तो ये बात तो बिल्कुल क्या हो गई, गलत। पहली सत्य, दूसरी गलत। तीसरा, सभी के सभी हरे फल हैं, चेक करें क्या सारे के सारे हरे फल में आ रहे हैं क्या? बिल्कुल नहीं आ रहे, कुछ हरे फल में आ रहे हैं, लेकिन सारे हरे इस वाले फल में नहीं आ रहे क्योंकि कुछ फल बाहर बच चुके हैं। तो तीसरा आपका क्या है? तीसरा आपका गलत है। चौथा देख लेते हैं, सभी पेड़ फल हैं क्या? सारे पेड़, सारे के सारे पेड़ फल में आ रहे हैं क्या? बिल्कुल नहीं आ रहे, सारे के सारे पेड़ फल में नहीं आ रहे, बल्कि हम ये कह सकते थे सारे पेड़ हरे में आ रहे हैं, सारे पेड़ हरे में आ रहे हैं लेकिन फल में नहीं आ रहे, सारे फल में नहीं आ रहे, तो इसलिए ये वाला क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। और बाई चांस यदि यहाँ पे उसने लिख रखा होता कि सारे पेड़ हरे हैं, सारे निष्कर्ष लिख रखा था सभी पेड़ हरे हैं, फिर चेक करें फिर तो बिल्कुल सही है, सारे पेड़ तो हरे हैं। ये वाला सारे फल हरे लिख रखा तो गलत हो गया, सारे पेड़ हरे लिख रखा तो सत्य हो जाता। मान लो पांचवा लिख रखा होता कि सभी, क्या लिख रखा होता, सभी पेड़ हरे हैं, तो हमारा सत्य था। फिर अब तो कौन सा सत्य हुआ? केवल निष्कर्ष एक सत्य है। और ऐसा लिख रखा होता सभी पेड़ हरे हैं तो ये बात सत्य मिली, फिर एक व पांच सत्य होता। नहीं मेरे भाई, आपकी भूल है, ऑप्शन में वो जानबूझ के लिख देगा एक व पांच सत्य, क्योंकि पांचवा पढ़िए ध्यान से, सभी पेड़ हरे हैं ज्यों का त्यों कथन में था, और कथन ज्यों का त्यों कभी भी निष्कर्ष में आ जाए तो सवाल को वो निष्कर्ष गलत माना जाएगा। मैं आशा करता हूं कि मेरे द्वारा समझाया गया ये कथन निष्कर्ष Syllogism या इसे न्याय निगमन भी बोल सकते हैं, ये लेसन आपको समझ में आया होगा। और यदि समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना न भूलें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल Class Hub को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपके अपने फेवरेट चैनल Class Hub को सब्सक्राइब कर लें, आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिलता रहेगा जैसे ही वीडियो चल डलेगी। Thank you, धन्यवाद।